पश्चिम की और गटी करते हैं। इसके लावा यहां पर अगर हम देखें। यह अत्दिक तीवर यह अत्तिक विद्धौनसक चक्रवाथ हो सकते हैं। यह अत्रिक बिद्धन सब चक्रवात हो सकते हैं, यह निर्भर करता है कि आखिरकार केंद्र की ओर जो पवने चल रही हैं, वो पवने के तिति बृता से चल रही हैं, यहाँ पर अगर हम देखें कि आखिरकार हम किन निम्न वायुदाप छेत्रों को चक्रवात कहेंगे, तो उस हिसाप से भी यहाँ पर विभाजन है, यहाँ पर आपको हमेशा याद रखना होगा, कि सेंटर पर लोग प्रेसर बनेगा, और उस लोग प्रेसर को भर दे के लिए उच्छ वायुदाप छेतर से पवने आएंगी, अगर केंद्र की ओर जो पवने चल नहीं है, यहाँ पर अब यहाँ पर अगर आप यह देखें, जब मैं विंड स्पीट की बात कर रहा हूँ, अगर पवनों की स्पीट, केंद्री भाग की ओर पवनों की स्पीट 31 किलो मीचर प्रति घंटे से कम है, तो हम इसे कहेंगे लोग प्रेसर एरिया, अब मैं यहाँ क्लासिफिकेशन कर हो, लोग प्रेसर एरिया, अगर, अगर कहीं वायुदाब छेतर का विकास होता है लोग एर प्रेसर का, और उच्च वायुदाब छेतर से अगर पवने लोग एर प्रेसर जोन की ओर चल लही हैं, अगर उनकी स्पीट 31 किलो मीटर प्रति घंटे से कम है, तो हम इसे चक्रव नहीं कहेंगे, हम इसे क्या कहेंगे, लो प्रेशर एरिया, अगर विंड की स्पीट, विंड की स्पीट, 31 किलो मीटर प्रतिगंटे से लेकर, 49 किलो मीटर प्रतिगंटे तक है, तो हम इसे कहते हैं, डिप्रेशन, इसे हम कहते हैं, अवदाब, यह अवदाब कहलाता है, अगर यहाँ पर पवनों की गती 50 किलो मीटर प्रतिघंटे से लेकर 61 किलो मीटर पर प्रतिघंटे तक है तो हम इसे कहते हैं डीब डिप्रेशन गैरा अवदाब और अगर अब जो चक्रवात की जो यहाँ पर जो पवनों की गती है यदिवा गती 62 से 62 किलो मीटर प्रतिघंटे से 88 किलो मीटर प्रतिघंटे तक हो जाती हैं तो यह हो जाता है साइकलोनिक इस्टार्म यहाँ पर अब आपको एक बात समझनी होगी कि सभी निम्न वायुदाब केंदर चक्रवात नहीं कहलाते वही निम्न वायुदाब चेतर चक्रवात कहलाएंगे जहाँ पर दी भाग से जो पवने आती हैं उनकी गती 61 किलो मीटर प्रतिघंटे से जादा हो 61 km प्रतिगंटे से ज़्यादा और वह कितनी 62 km प्रतिगंटे से 88 km प्रतिगंटा तक है तब हम इसे क्या बोलेंगे cyclonic storm तो cyclone की category को पाने के लिए cyclone कहलाने के लिए किसी भी निम्न वायुदाब छेत्र में परधिय भाग से जो पवने प्रवेश करती हैं उनका वेग 61 km प्रतिगंटे से ज़्यादा होना चाहिए और यह जो इंडियन Metrological Department भारतिय मौसम विभाग जो है वह इसके लिए देखता है थ्री मिनट की sustainable wind मतलब थ्री मिनट तक यह wind यहाँ पर sustain करनी चाहिए तो यहाँ पर आप याद रखिएगा कि सभी निम्न वायुदाब छेत्र चक्रवात नहीं होते अगर निम्न वायुदाब छेत्र की और पवने इस गती से कम आ रही है तो वह low pressure area है इस range में आ रही है तो वह depression है या अवदाब है अगर वह इस range में आ रही है तो वह गहरा अवदाब है और अगर इतने में आ रही है तब ही जाकर के वह cyclonic storm बनता है अब क्या हो कि अगर जो यह चक्रवात है और इसकी speed 89 से 117 km पर आवर हो जाए अगर अब इसकी speed बढ़ जाती है अगर इसकी speed 89 से 117 km पर गंटे तक हो जाती है तो हम इसे बोलते है severe cyclonic storm अब यह गहन है गहन चक्रवाती तूफान और अगर अब speed 118 से 166 हो जाती है तो यह है very severe cyclonic storm अगर अगर अब speed 167 से 221 तक हो जाती है तो यह हो जाता है extremely severe cyclonic storm अगर इस speed 221 किलो मीटर प्रति घंटे से जादा हो जाती है नाव इट इस super cyclone अब आप यहाँ पर इस तरह की question अभी तक UPSC ने नहीं पूछे हैं UPSC आप से यहाँ पर statement ले सकती है तो आपको याद रखना है पहली बात फिर समें revise कर रहा हो कि जो चक्रवात क्या है चक्रवात वह वायुदाफ प्रणाली है जिसमें केंद्र में निम्न वायुदाफ चेत्र होता है और इस निम्न वायुदाप चेत्र को भरने के लिए परिधी या circumferential उच्च वायुदाप चेत्र से पवने चक्री प्रतिरूप में प्रवाहित होती है कोरियॉलिसबल के प्रभाव में पवनों का प्रवाह वामा बर्त दिसा में उत्तरी गोलार्द में होता है anti-clockwise और दक्षणा वर्थ दिसा में या clockwise direction में दक्षणी गोलार्द में होता है वह निम्नवावदाब छेत्र जहां पर पवने परजी भाग से अंदर प्रवेस करती है यह उनकी speed इतनी है तो low pressure area इतनी है तो वह निम्नवावदाब केंदर को cyclone की category पाने के लिए यह अनिवार होगा यह अनिवार होगा कि उसकी speed 61 km पर आवर से जादा हो और इसी करम में चलते चलते जब यह 221 km प्रति घंटे से जादा हो जाती है तब हम इसे बोलते हैं super cyclone हम लोगों ने अक्सर यहाँ पर यह देखा होगा कि हम कई category देखते हैं कि cyclone की category क्या है उस पर मैं थोड़ा बाद में आपसे बात करता हूं अब इसके बाद एक और बात होती है कि जो यह ऊश्कडबंदी चक्रवात निर्मित होते हैं इन ऊश्कडबंदी चक्रवातों को छेत्रिय नाम भी दिया जाता है रीजनल लेविल पर नाम दिया जाता है जैसे अगर हम देखें यहाँ पर जापान सागर जापान सी साउच चाइना सी जापान सागर और दकषणी चेन सागर में हम इनको टाइफून कहते ही, ये टाइफून है, यद्यपी जापान में पहले इनको नोवाकी भी कहा जाता था, लेकिन अब नोवाकी की जिगर टर्म टाइफून ही यूज होता है, कई बार टर्म टैफू भी यहाँ पर आ जाता है, अगर हम इसे यहाँ से है आप सब्सक्milिय प्रसांत मालेस चेत्र में मीरी में आप से बात कर रहा है अगर कि से इंडिया ओशन में अर्थ इंडिया नोशन की तरब देखें अगर कि अ कि देखें भारत है बेफ the इसे तो हम इसे यहाँ पर बोलते हैं साइक्लोन के राइट यहाँ पर जो अगर हम यहाँ पर इसे केरेबियन सागर में देखें अगर हम यहाँ पर केरेबियन सागर में देखते हैं केरेबियन सी केरेबियन सागर में तो इनका नाम हो जाता है हरीकेई केरेबियन सागर में ये हरीकेन कहलाते हैं, मैं आपसे यहाँ पर इसका मतलब उत्री अट्लांटिक महासागर में बात कर रहा हूँ, दक्ष्री अट्लांटिक महासागर में सतर कातापमान कम होने पर, ITC-Jet के विस्थापन के नो होने पर जादा यहाँ पर दक्षिय अट्लांटिक महासाधर में प्रायर ये चक्रवात नहीं होते हैं बहुत कम निर्मित होते हैं इसके अलावा हम गलपाप मैक्सिको गलपाप मैक्सिको के हिस्से में हम यहाँ पर टॉर्नेडो देख सकते हैं यहाँ पर टॉर्नेडो का निर्माड होता है टॉर्नेडो एक ऐसा इस्थानी चक्रवात जैसा भी बनता है जो की इस्थली भाग में भी जनरेट हो सकता है तो यहाँ पर छेत्रिय नाम है इसके नबा कुछ और भी नाम है जैसे औस्ट्रेलिया में हम इनको विली विली कह सकते हैं पिलिपिनस में इनको बैगीयों के नाम से भी जाना जाता है तो यहाँ पर यह के कौण से है यह चेत्रियय नाम है रीजनल नेम है लेकिन एक बात और देखी गई है यहाँ पर कि आज कर आप सुनते होंगे जैसे हाल ही में एक चक्रवात आया जिसका नाम ओखी रखा गया, तो एक और तरीका है जिसके आधार पर हम साइकलोंस का नाम रखते हैं, यह बड़ा महत्पूर्ण है कि चक्रवातों से 30 खित्रों के लोगों को चेतावनी दी जाए, जिससे कि होने वाली आपदा को टाला जा सके, होने वाले विनास को टाला जा सके, इसलिए चक्रवातों को कुछ ऐसा नाम दिया जाता है, जिससे कि अगर लोगों को चेतावनी देनी है, उन्हें बताना आसान हो, तो चेतावनी प्रणाली को और अधिक कारगर बनाने के लिए, यहाँ पर चक्रवातों को विसिष्ट नाम भी दिये जाते हैं, चक्रवातों को नाम देने की जो परंपरा है, वह परंपरा 1887 से प्रारंब होई, जबकि आस्ट्रेलिया के रेक साहब ने यहाँ पर एक प्रयास सुरू किया, और उन्होंने चक्रवातों को जो कुख्यात कॉलिटीसियंस थे, जो राजनेता थे, उनके नाम पर चक्रवात का नाम रखना प्रारंब किया, और यह प्रक्रिया उन्नीस सो आठ नो तर चलती रही, यह एक अनौपचारिक प्रक्रिया थी, लेकिन अन्तता उन्नीस सो तिरपन में, यूएसे में, जो मेटरोलाजिकल डिपार्टमेंट टोगेर था, यूएसे का, उसने उपचारिक रू शुरू किया गया, यह प्रक्रिया उपचारिक रूप से आप उन्नीस सो तिरपन से प्रारंब होते हुए मान सकते हैं, माल दीजे अगर कोई पहला चक्रवात आया, तो उस चक्रवात का नाम हमने A से रख दिया, लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है, कि इसमे इसमें A से लेकर के W तक alphabet ही यूज होते हैं, इसमें Q, U, X, Y, Z, इन से नामों को सुरू नहीं किया जाता, थोड़ा कठीन है, इसलिए नामों को सुरू नहीं किया जाता, प्रारंब में, उन्नीस सो तिरपन में जब यह नाम करण पढ़ाली प्रारंब की गई, तो प्रारं जाता किये गए कि महिला और पूरुस दोनों के नाम पर यह चक्रवातो के नाम रखे जाएं, वर्तमान में सांस्कृतिक पक्छो के नाम या किसी भी राष्ट के प्रमुः पक्छो के नाम पर कोई भी नाम रखा जा सकता है, एक और बात महत्रकूर है कि वो सभी देश, व वो सभी तटिय देश, जो किसी न किसी महासागर के तटिय भाग में हैं, और वो साइकलोन से प्रभावित रहते हैं, उन देशों को अधिकार दिया गया है, कि वो अपने यहां से चक्रवातों के नामों की एक सूची परदान करें, और WMO उन में से नामों को सिलेक्ट कर लेत है, हिंद महासागर में, हिंद महासागर में साइकलोन के नाम करण की प्रक्रिया औप्चारिक रूप से 2004 से पारव हुई, और यहां पर अगर मैं आपको एक चीज सो कर दूँ, यहां पर आप ध्यान दीजिए, यहां पर अगर हम देखें, तो हिंद महासागर में, हिंद महासागर में चक्रवातों का नाम करण करने के लिए, जिन देशों को अधिकार मिला हुआ है, वो हैं बांगला देश, इंडिया, मालदीव, म्यामार, ओमान, पाकिस्तान, स्री ल यहां पर आप ध्यान दीजिए, जिसका नाम अलफावेटकल बीस है, अलफावेटकल में सबसे पहले है बी, बांगला देश, माल लीजिए, दो हजार अठार में पहला साइकलोन आ रहा है, माल लीजिए, तो यहां पर बांगला देश ने अपने नामों की एक सूची दी किया जाएगा, जो इंडिया ने सूची दी है, तीसरा आया तो माल दियू से, इस पकार हिंद महासागर में और उत्तरी हिंद महासागर में जो साइकलोन का नाम करण है, उसके लिए यह आठ देश, आठ देशों को नाम देने के लिए अधिकरत किया गया है, यह है बांगल था ओक्षी, और यहाँ पर देखिएगा ओक्षी नाम जो है, यह बांगला देश द्वारा दिया गया है, यहाँ पर यह ओक्षी, उसके पहले अगर आप ध्यान दें, तो उसके पहले जो साइकलोन आपने सुना होगा, वह साइकलोन था मोरा, तो इसका मतलब हिंद अगर में उसकरबंदी चक्रवातों का नामकरण देने के लिए, जिन देशों को अधिकृत किया गया है, वो यह आठ देश है, ठीक है, यह आप आठों देशों के नाम आपको यहाँ पर क्या करने हैं, याद रखने हैं, हो सकता है, इस से UPSC आपसे question पूछ ले, अब यहा डिग्री, यह पाश डिग्री नॉर्थ, अगर माल लेते हैं यहाँ पर क्यों लिए ले, और यह तीज डिग्री नॉर्थ, तो यह हिस्सा जो है, यहाँ पर ब्यापारिक पवने चलती हैं, यहाँ पर ब्यापारिक पवने चलती हैं, अगर यहाँ पर कोई साइकलोन बनता ह तो वह साइकलोन ब्यापारिक पवनों के सहारे किदर चलेगा पूर्व से पस्चिम की ओर राइट तो इनकी दिसा प्रायर पूर्व से पस्चिम की ओर होती है यद्यब जब यह 15 डिग्री नौर्थ पहुंचते हैं तो थोड़ा उत्तर की ओर जाते हैं और फिर दक्षण की और भी आ सकते हैं ठीक है यह बात आपको ध्यान लखने हैं अब मैं फाइनल बात पर आता हूं जिसके लिए हमने यहां पर थोड़ा आपको परिचे दिया हाल के प्रमुख चक्रवाद जो रिसेंट में रहे इसमें जो स्वर्व प्रमुख चक्रवाद पहला नाम रहा वह रहां मरुथा मरुथा यह 15 से 17 अप्रेल 15 से 17 अप्रेल और इसकी स्पीड जो थी वो 75 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड इसकी बनी रही इसलिए इसको साइकलोनिक स्टार में सामिल किया गया और मरुथा का जो यहां पर नामकरण किया गया वह नामकरण स्रिलंका द्वारा दिया गया था यहां पर जो मरुथा नाम दिया गया वह मरुथा नाम स्रिलंका द्वारा दिया गया याद रखिएगा स्रिलंका दौरा दिया गया और इससे जो प्रभाविच छेत्र थे वो प्रभाविच छेत्र थे म्यामार अंडमान एंड नीकोबार प्रभाविच छेत्र है नीकोबार दीप समू और थाइलेंड मेजर एरिया जो प्रभाविच हुए मरुथा मरुथा चक्रवाद 15 से 17 अप्रेल 2017 2017 बेयाब बेंगाल में सक्री रहा और इसमें जो पवन है उसकी स्पीट केंदर की ओर 75 किलो मीटर प्रत गंटे की रही मरुथा नाम स्रिलंका द्वारा दिया गया और इससे जो प्रभाविच चेतर थे वो थे म्यामार अंडमानी कोबार आईलेंड और थाइलेंड ये चेतर प्रभाविच रहे इसके बाद एक और चक्रवाद आया जिसका नाम था मोरा मोरा यह जो मोरा चक्रवाद है यह नामकरण किया गया थाइलेंड वारा थाइलेंड ने नाम दिया मोरा चक्रवाद में जो पवनों की गती थी वो 110 किलो मीटर प्रत गंटे तक पहुँच गई इसका मतलब यह सीवियर साइकलोन था यह सीवियर साइकलोन था यहां हमने आपको साइकलोन की जो स्पीड दी है उसमें देखिए 117 तक पहुँच गया जो हमने पिछला आपसे मरुथा की बात की है उसकी स्पीड 75 रही है 75 किलो मीटर पर गंटा स्पीड कौन सी है बाहरी भाग से केंद्र की और जो स्पीड होगी तो यहां पर जो मरुथा था वह केवल साइकलोनिक स्टॉर्म था और जो मोरा था वो सीवियर साइकलोनिक स्टॉर्म है तुलना करने के लिए आपसे यह प्रस्ता सकता है इसलिए आप यहां पर तयार रहेंगे और इससे जो भी चेतर रहे, वो चेतर रहे, स्री लंका, फिर अंडमान एंड नीकोबार, फिर इसके बाद नौर्थ इस्ट इंडिया, बांगलादेश, बांगलादेश, म्यामार, इसके लावा इसकी तेज पवने जो हैं वो इबत तक भी प्रभाव डालती है, डालती रही, लेकिन ये वो प्रमुग चेतर हैं, जो तटिये चेतर हैं, जहां सबसे ज़्यादा प्रभाव हुआ, इसके बाद, इसके बाद जो अगला जो हमने सुना वो कौन सा था, ओखी, O-C-K-H-I, ओखी, ओखी का मतलब है आँख, आई, और यह नाम बंगलादेश द्वारा दिया गया, बंगलादेश, और यह यहां पर 19 नवंबर से 6 दिसंबर तक इसका प्रभाव बना रहा, और इसमें जो स्पीड थी, वह पहुँच कर हो गई, 155 किलो मीटर पर आवर, अब आप ध्यान दें, अगर यह 155 किलो मीटर पर आवर हो गया, यह वेरी सीवियर साइकलोनिक स्टार में कनवर्ट हो गया, यह वेरी सीवियर साइकलोनिक स्टार्म और बहुत अलग तरीके से इसने पैटर्न सो किया, यहां से जनरेट होकर यह इस तरफ पहुचा, तो यहां पर इसका पैटर्न भी थोड़ा सा डिफरेंट हुआ ओखी का, और ओखी जो है वेरी सीवियर साइक साइकलोनिक स्टार्म रहा है, बांगलादेश ने इसका नाम दिया और इस से प्रभावित होने वाले चेतर जो रहे स्री लंका, इंडिया और मालदीव्स, तो अब मैंने आपको यह क्यूं बताया, यहां पर मेरा उद्देश आपको साइकलोन पढ़ाना नहीं था, मेरा उ पिछले समय में, पिछले एक साल में, जो प्रमुक चक्रवात रहे, वह तीन चक्रवात प्रमुक रहे, पहला चक्रवात था मरुथा, यह नाम सीलंका ने दिया, बेया बेंगाल में रहा यह चक्रवात, 15 से 17 अप्राइल 2017, और इसमें जो सस्टेनबल विंड स्पीट थी, वह अब आपसे यहाँ पर स्टेट्मेंट बन सकता है, मरुथा के बारे में, मोरा के बारे में, और ओक्खी के बारे में, और पूछा जा सकता है, यह क्या थे, ओके, तो यहाँ पर जो मरुथा है, that is only cyclonic star, और इससे प्रभावी छेत्र है, म्यामार, अंडमान, नीकोबार, वी गंटे की रफ्तार, और 110 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफ्तार है, तो आटोमेटिकली यह हो गया, severe cyclonic storm, और यहाँ पर प्रभावित होने वाले चेत्र है, स्री लंका, अंडमान, नीकोबार, दीप समू, नौर्थ इस्ट इंडिया, बांगलादेश और म्यामार, और और बांगलादेश ने यह नाम दिया, 29 से 6 दिसंबर 2017, 155 किलोमेटर प्रतियावर की स्पीड, और यहाँ स्री लंका, इंडिया और मालद्यू प्रभावित छेत रहे, अब एक दो बात और यहाँ पर हम कर लें, कि जो यह चक्रवात होते हैं, उश्करबंगी चक्रवात, जब यह इस जली भाग से, इस्थली भाग की और पहुंचते हैं, अगर माल लीजिए, यहाँ पर यह ओस्यानिक पार्ट है, और यह लैंड पोर्षन है, अगर पहली बार कोई साइक्लोन यहाँ लैंड करता है, तो हम इसे बोलते हैं, लैंड फॉल, यह लैंड फॉल कहलात है, और इसके बाद, चूकि इन उष्कडबंदी चक्रवातों के उर्जा का प्रमुख स्रोत, वास्पन की प्रक्रिया में जो जलवास्प और संग्णन की गुप्त उस्मा होती है, वही होती है यहाँ पर इसकी उर्जा का मुख्ष स्रोत, तो चूकि यह इस्तल भाग में आते हैं, तो उर्जा का यह स्रोत कड़ जाता है, इसलिए जब यह इस्तली भाग में आते हैं, तो यहाँ पर यह चक्रवात समाप्त हो जाते हैं, लेकिन जो अपने साथ यह उर्जा लेकर आयो होते हैं, वो उर्जा पूरी रिलीज करते हैं, छोड़ते हैं, इसलिए तट करबंदी चक्रवाद उसका केंदरी भाग आई कहलाता है उसके चारों तरफ आई वाल होती है और उसके चारों तरफ यहां पर spiral bands होते हैं यह सब आप जानते होंगे किसी समय time मिलता है तो मैं आपको इसमें विस्तार से बात करूँगा जब आई जो होती है याद रखिएगा यह सबसे सांथ छेतर होता है और low air pressure zone है आई और जब यह किसी महासागर के उपर से आई गुजरती है तो यह नीचे के जल को उ किस्ती है महासागरिय जल उपर उठता है और gravity के कार फिर नीचे गिरता है इसलिए जब चक्रवात महासागरों के उपर से गुजरते हैं तो यहां महासागर में उची उची लहरे पैदा होती है जिसे हम इस्टार्म सर्ज कहते हैं जिसे हम इस्टार्म सर्ज कहते हैं तूफान महोर में कहते हैं अब उर्षकडवन्दी चक्रवातों में हरीकेंद एक विस्त्रिच चक्रवात होता है जो करेबियन सागर अट्लांटिक महा सागर यहां पर उत्पन्द होता है और हरीकेंद की तिब्रता का मापन जो है वह सैफिर सिम्पसंद पैमाने पर किया जा है सैफिर सिम्पसंद पैमाने पर और जो टॉड़नेडोज हैं उनकी तिब्रता की माप फुजीटा पैमाने पर की जाती है तो मित्रों वर्तमान में जो करेंट अफिर सम्मंदित अगर कुछ साइकलोंस रहे हैं जो इंडियन ओशन में रहे हैं तो आपके लिए यह तीन मह पत्कूर हैं इसी तरह आपको जितने भी साइकलों पिछले एक साल में अन्य महासागरों में आये हैं वो आपको देखते रहने हैं उसे आपको देखना है और करेंट अफियर में इसी पैटर्न पर आपको तयारी करनी है आगे कभी जब समय मिलता है तो हम आपसे इस पर और बिश्तरित चर्चा करेंगे तक तक आप बुदानिया आयस ग्रूप के जो इस तरह के लाइव टेली कास्ट होते रहें लाइव पसाड़ होते रहें उन्हें आप देखते रहें थैंक्यू क्जि़ करना प्साग कर दो टेखसे उन्हें जिया प्रन ऑलो आपणिश मिलता है तो हम उन्हें नहें झालत एप प्राद। घट्रों समय मिलता है लाइव ढॉए समय मिलता है और चका लाइव बुदानिया थाराण कि यह हतली चरोंक